बोलो बम बम महादेव बम बम। देवी और सज्जनों, आज के इस वीडियो में मैं चर्चा करने जा रहा हूँ कि आज से 28 दिसंबर तक वृश्चिक राशि वालों को बुध के कारण अपार दौलत बनाने का मौका मिलेगा। आखिर ऐसा क्यों होगा? क्योंकि बुध का धन के घर में प्रवेश हो गया है। आपके लिए आपके कुंडली के द्वितीय भाव में बुध का प्रवेश इन 28 दिनों के लिए हो गया है। देवी और सज्जनों, आइए कुंडली को समझते हैं। ये कुंडली है जो वृश्चिक राशि वालों के लिए, वृश्चिक लग्न वालों के लिए है। इसमें कुंडली के प्रथम भाव में आठ लिखा हुआ है, इसीलिए ये वृश्चिक राशि अथवा वृश्चिक लग्न वालों के लिए ये कुंडली है। देवी और सज्जनों, ये कुंडली का दूसरा भाव है जहाँ पर में बुद्ध देव विराजमान है और बुद्ध देव का यहाँ विराजमान होना, बुद्ध देव का यहाँ विराजमान होना ये दर्शाता है देवी और सज्जनों कि आपको अपार धन दौलत बनाने का मौका मिलेगा। उसको डिटेल में जानने का प्रयास करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इस वीडियो को वो सभी लोग देख सकते हैं जिसकी जन्म राशि वृश्चिक है, जन्म लग्न वृश्चिक है, अथवा वो लोग भी देख सकते हैं जिसकी नाम राशि वृश्चिक है। देवी और सज्जनों, जिसका जन्म राशि अथवा जन्म लग्न वृश्चिक है उसकी तो बिना कुंडली देखे हुए जानकारी नहीं दी जा सकती, लेकिन जिसकी नाम राशि वृश्चिक है उसको तो मैं अभी कंफर्म कर देता हूँ। देवी और सज्जनों, जिसके नाम का पहला अक्षर होता है तो, जैसे कि तो से तोता, उसकी राशि वृश्चिक हुई। जैसे किसी के नाम का पहला अक्षर है ना, किसी का नी, नू, ने, नो, या, या हरसी, या दीर्घी, या हरसु, या दुर्घु, इन सब लोगों की राशि जो है सो वृश्चिक हुई। देवी और सज्जनों, वृश्चिक राशि वालों के लिए बुध का द्वितीय भाव में प्रवेश बड़ा ही चमत्कारिक रहने वाला है। लेकिन देवी और सज्जनों, जो पढ़े लिखे लोग हैं वो जानते हैं इस बात को कि ये जो है सो सिर्फ एक गोचर का फल है। मूल 100% सटीक जानकारी जन्म कुंडली देखने के बाद ही पता लग सकती है। देवी और सज्जनों, तो उसके लिए आपके सामने में ये व्हाट्सएप नंबर है seven zero six two seven five seven double nine six. इस नंबर पर मैं आपको अपनी जन्म तारीख, जन्म समय, दोनों हाथ के हथेली का फोटो भेजना है। इसमें आपको गारंटी के साथ तारीख वाइज तारीख आपको बता दी जाएगी किस तारीख से किस तारीख के बीच में आपके जीवन में कौन सी घटनाएं घटित होने वाली हैं। देवी और सज्जनों, इतना ही नहीं, आप चाहें तो प्रूफ के लिए इसे रिकॉर्ड कर सकते हैं अथवा मुझसे ही वीडियो रिकॉर्डिंग करवा के भी मंगवा सकते हैं।
इसके लिए जो उचित शुल्क होगा वो आप जमा करेंगे। आइए चर्चा को आरंभ करें और जानने का प्रयास किया जाए कि बुध के द्वितीय भाव में बैठने का आपके ऊपर में क्या प्रभाव 28 दिसंबर तक पड़ने वाला है। देवी और सज्जनों, कुंडली के द्वितीय भाव में बुध के बैठने के कारण आप एक अच्छे वक्ता के तौर पे जाने जा सकते हैं। अच्छे वक्ता अर्थात आपके बातों में दम होगा, जो बोलेंगे उसके पीछे बहुत सारी, एक शब्द के पीछे एक लाइन नहीं कई लाइन छुपे होंगे। आपके बातों में एक गहराई होगी। आप एक अच्छे और विद्वान व्यक्ति के तौर पर में जाने जाएंगे, क्योंकि आपकी बातें, आपकी वक्तव्य पावर अच्छे अच्छे लोगों को खड़ा कर देगी सुनने के लिए, पिन ड्रॉप साइलेंस। देवी और सज्जनों, इतना ही नहीं, द्वितीय भाव में बुध का बैठना आपको सुंदर बना देगा। बहुत ही सुंदर चेहरा, ये सुंदरता आपके चेहरे पर झलकेगी और आप आकर्षण के केंद्र भी बन सकते हैं। दूसरे भाव में बुध का बैठना आपको सुखी भी बनाएगा। आप बहुत सुखी रहेंगे इस समय में। आपको हर प्रकार का भौतिक, संसारिक, आध्यात्मिक सुख की प्राप्ति होगी। द्वितीय भाव में बुध बैठा हुआ है तो ये आपको गुणी भी बनाएगा। आपके अंदर कई प्रकार के गुण, एक से बढ़कर के एक गुण जो हैं सो आप प्राप्त करेंगे। आपको गुण की जो है सो प्राप्ति होगी। देवी और सज्जनों, द्वितीय भाव में बुध का बैठना ये दर्शाता है कि मिष्टान भोजी, क्या मिष्टान भोजी, यानी कि मीठा खाना बुध द्वितीय भाव में मुख पे ही बैठा हुआ है। मीठा खाना आपको खूब पसंद होगा, आपका मन करेगा कि एक से बढ़ के एक मिष्टान का सेवन करें। मिष्टान भोज आपको बड़ा अच्छा लगेगा। इस समय में एजेंट वर्ग के जो लोग हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार का काम करते हैं, एजेंट में कोई प्रॉपर्टी का डीलिंग कर रहा है, कोई ज़मीन का कर रहा है, कोई एलआईसी कर रहा है, किसी भी प्रकार का जो एजेंट, कोई पशु का व्यापार कर रहा है, एजेंट जितने भी हैं, जिनको भी है कि कुछ कमीशन प्राप्त होगा, चाहे वो बैंकिंग सेक्टर में ही क्यों ना हो, उन सभी को ये बुध जो है सो अच्छा खासा प्रॉफिट दिलवाएगा। जो लोग वकालत की पेशा में हैं, वकील वर्ग के लोग हैं, उनके लिए भी ये समय जो है सो बड़ा चमत्कारिक रहने वाला है, क्योंकि आपका वकालत बहुत अच्छे तरीके से चलने वाला है, आपकी वकालत की चर्चा भी होने वाली है। इस समय भी आप मितव्ययी रहेंगे, यानी कि आप ज़्यादा खर्च करने वाले नहीं रहेंगे। आपके खर्च पर में ये बुध जो है सो कंट्रोल कर देगा और जब भी आपका खर्च कम होगा, आमदनी अधिक होगी, तो अपने आप अधिक दौलत जो है आपके पास में जमा हो जाएगी। द्वितीय भाव में धनु राशि में बुध बैठा हुआ है, जिसके कारण से आपको अपार धन दौलत जमा करने का भी अवसर मिलेगा। आप अच्छा खासा पैसा भी जो है सो जमा कर पाएंगे। देवी और सज्जनों, इतना ही नहीं, आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि कुंडली के द्वितीय भाव में बुध के बैठने करने समय में आपके अंदर एक और विशेष गुण का संचार होगा, वो है संग्रह। आप इस समय में संग्रही भी बने रहेंगे। कहते हैं कि कुल कागज कपड़ा, पहले के लोग कहते थे कि संग्रह करने की चीज़ है, संयोने की चीज़ है। अपने कुल खानदान के नाम प्रतिष्ठा को बचा के रखो, एक बार चला जाएगा तो फिर लौट के नहीं आएगा। कागज कागज जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं पेपर में, उसको बचा करके रखो और कपड़े को भी बड़ा संभाल के रखो, नहीं तो वो दूसरे वक्त काम नहीं आएगा। तो संग्रही गुण जो है आप में वृश्चिक राशि वाले, इसमें बहुत ही ज़्यादा बढ़ोतरी होगी। इस समय में आप सत्य कार्य, सत्कार्य कारक बने रहेंगे, यानी कि अच्छे अच्छे काम को करने वाले बने रहेंगे, बढ़िया से बढ़िया एक से एक काम जो है सो बढ़ करके करेंगे। एवं साहस की मिसाल देनी पड़ेगी आपकी। इस समय में आप बहुत ही साहसी प्रवृत्ति के व्यक्ति बने रहेंगे। आपके साहस की कल्पना करना भी लोगों के सोच से परे हो जाएगा। जिस कार्य को करने के लिए लोग सोचते रहेंगे कि इस कार्य को आखिर कैसे करें, कर पाएँगे या नहीं, आप अपने साहस के बदौलत उस कार्य को कर लेंगे। देवी और सज्जनों, कुंडली के द्वितीय भाव में बुध बैठा हुआ है। द्वितीय भाव धन दौलत का भाव होता है, सेविंग अकाउंट यानी कि पैसा जमा करने का घर होता है, जिसके कारण से इस समय में वृश्चिक राशि वाले को मोटा पैसा जमा करने का भी अवसर मिलेगा। पिछले महीने या उससे पिछले महीने बैंक में अगर पैसा जमा नहीं हो रहा था तो इस महीने आपको बैंक में पैसा जमा करने का अवसर भी प्राप्त होगा। देवी और सज्जनों, यहाँ से सप्तम दृष्टि कुंडली के अष्टम भाव पर में यहाँ पर में पड़ रही है और जो यहाँ पर में जब सप्तम दृष्टि मिथुन राशि पर में पड़ रही है तो वृश्चिक राशि वालों को एक विशेष संदेश की आपको इस समय भ्रमण करने का ज़्यादा मन करेगा। आप भ्रमणशील बने रहेंगे, बहुत घूमने टहलने वाले बने रहेंगे। मन आपका थोड़ा सा दुखी रहेगा। और आपको मैं बता दूँ कि कुटुंब विरोधी एवं प्रवासी, यानी कि अपने परिवार के ही विरोध में आप खड़े हो सकते हैं, अपने ही परिवार के लोगों के विरोध में आप खड़े हो सकते हैं और अपने घर को, अपने जगह को छोड़ करके कहीं दूसरे जगह जाने की इच्छा आप में जागृत हो सकती है। प्रवास करने की इच्छा जागृत हो सकती है कि अब बहुत दिन यहाँ पर मैं रहा, अब इस जगह को छोड़ करके चलो कहीं और चलते हैं। देवी और सज्जनों, ऐसा भाव आपके मन में आ सकता है। दूसरे भाव में बुद्ध देव बैठे हुए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि बुद्ध जो है सो बुद्धि, विद्या, बोलचाल, विचारशीलता और संवाद का प्रतीक है।
यदि व्यक्ति की बुद्धि और संवाद क्षमताओं को जानना है तो उसके कुंडली में बुध के स्थिति को जानना पड़ेगा। देवी और सज्जनों, और जब बुध वृश्चिक राशि वालों के लिए कुंडली के दूसरे भाव में हो तो सबसे पहली बात ये कि भाषा और संवाद कौशल उसकी कमाल की हो जाएगी। इस समय वृश्चिक राशि वालों को भाषा और संवाद कौशल आपकी कमाल की हो जाएगी। अच्छी भाषा और संवाद कौशल आपको मिलेगा। यह बोलचाल में सुखद और विचारशील आपको बनाएगा। दूसरी बातें कि धन के संबंधी में प्रबंधन करने की क्षमता, मैनेजमेंट करने की क्षमता ये बुध कमाल का देगा। कहते हैं कि वृश्चिक राशि वालों की वित्तीय स्थिति पर बुध का प्रभाव होगा और इससे वह धन के प्रबंधन में चतुर और बुद्धिमानी के साथ मोटा पैसा जमा कर सकता है। तीसरी बात बता दूं कि परिवार और संबंधों में संवाद, वृश्चिक राशि वालों को परिवार और संबंधों में सुखद और संवाद कौशल जो है ये बुध प्रदान करेगा। बातचीत के जरिए आप अपने परिवार को बड़ा सुखद और बचा करके रखने का प्रयास करेंगे। अध्ययन और शिक्षा, आपको बता दूं कि व्यक्ति को अध्ययन और शिक्षा में काफ़ी रुचि होगी और बुद्धिमानी से शिक्षा प्राप्त भी आप इस समय में वृश्चिक राशि वाले कर पाएंगे। पांचवी बातें कि वित्तीय उन्नति, इस स्थिति में आपकी वित्तीय स्थिति जो है सो बड़ी मजबूत हो सकती है। आप बहुत ही मजबूती से जो है सो वित्तीय स्थिति के साथ खड़े हो सकते हैं और आपका पैसा आपसे आगे आगे चलेगा। तो देवी और सज्जनों, यही थी बुध के द्वितीय भाव में बैठने के कारण वृश्चिक राशि वालों को 28 दिसंबर तक क्या क्या फल मिलेगा वो हमने सामान्य दृष्टि से बताने की कोशिश की। विशेष दृष्टि देवी और सज्जनों प्रभावित करता है कुंडली में और सारे योग को, बुध की स्थिति को और सारे ग्रहों की स्थिति को, जिसकी आपको मूल जानकारी जन्म कुंडली से ही प्राप्त होगी। और जन्म कुंडली दिखाने के लिए आपके पास नंबर है seven zero six two seven five seven double nine six. इस पर मैं आप मैसेज करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। अगर आपको पसंद आया, अच्छा लगा, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम, बोलिए राधे राधे।